नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं BPSC 67 pre exam recruitment 2021। BPSC 2021 के आवेदन से जुड़े महत्वपूर्ण निर्देश। आवेदन फी क्या है, आयु सीमा कितनी है, कुल पद क्या है, योग्यता क्या चाहिए, पूरे डिटेल्स में मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। दोस्तों, यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। BPSC 67 Pre Exam 2021 भर्ती का विवरण, पद का नाम, कुल पद, योग्यता। कुल पद जो है 555 पद है। भारत की किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से किसी भी वर्ग से बैचलर डिग्री चाहिए। योग्यता क्या है, ग्रेजुएशन होना चाहिए इसमें। बीपीएससी एग्जाम 2021 के अनुसार देखिए भर्ती कितना है। जनरल का 230 सीट है, ओबीसी का इक्यासी है, ईबीसी का 90 सीट है, ओबीसी महिला का 16 सीट है, ईडब्ल्यूएस का बावन सीट है, एससी का इक्यावन इक्यासी सीट है, एसटी का पाँच सीट है। कुल मिलाकर 555 सीट है। फॉर्म अप्लाई करने का चार्ज देखिए क्या लगेगा। जनरल का और ओबीसी अन्य प्रदेश का छः सौ रुपया, महिला यानी कि बिहार की होनी चाहिए एक सौ पचास रुपया, S C S T P H का एक सौ पचास रुपया। परीक्षा शुल्क का भुगतान करने का मोड जो है, शुल्क का भुगतान debit card, credit card, net banking, bank चालान के जरिए किया जा सकता है। आयु सीमा क्या है, एक आठ दो हज़ार इक्कीस, यानी कि न्यूनतम आयु जो है बीस, इक्कीस या बाईस बरस होना चाहिए पोस्ट के अनुसार। अधिकतम आयु जो है सैंतीस बरस होना चाहिए पुरुष का, अधिकतम आयु महिला का जो है वो चालीस बरस है। नियम अनुसार आयु में अतिरिक्त छूट भी दी जा सकती है। महत्वपूर्ण तिथियाँ, आवेदन की शुरुआत तीस नौ दो हज़ार इक्कीस से जारी है। आवेदन करने की आखिरी तारीख है पाँच ग्यारह दो हज़ार इक्कीस। परीक्षा शुल्क भुगतान करने की आखिरी तिथि है पाँच ग्यारह दो हज़ार इक्कीस। फॉर्म करेक्शन यानी अंतिम तिथि जो है पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस। परीक्षा तिथि इस घोषणा अभी जो है इसकी घोषणा अभी नहीं बताया गया है। रिजल्ट जारी होने की तिथि भी आपको अभी क्लियर नहीं है। 2021 के आवेदन से जुड़े महत्वपूर्ण निर्देश। BPSC 67th pre exam recruitment 2021 के लिए उम्मीदवार तीस नौ दो हज़ार इक्कीस से पाँच ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन करने से पहले इस भर्ती की अधिसूचना जरूर आप जो है जान जाएं।
आवेदन करते समय कृपया सभी दस्तावेज जैसे मार्कशीट, पहचान पत्र, पता विवरण आदि की जांच कर लें। इस भर्ती में मांगे गए सभी दस्तावेज के स्कैन तथा अपनी फोटो, हस्ताक्षर, आईडी प्रूफ जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड आदि अपने पास ज़रूर रखें। ऑनलाइन आवेदन करने यानी आवेदन फाइनल सबमिट करने से पहले पूर्व अवलोकन करें और सभी कॉलम को सावधानीपूर्वक पढ़ें, देखें उसको। यदि उम्मीदवार को आवेदन शुल्क का भुगतान करना आवश्यक है तो आपको जमा करना होगा। यदि आपने आवेदन शुल्क नहीं दिया है तो आपका फॉर्म पूरा नहीं है या पूरा नहीं हुआ है, इसलिए अपने पेमेंट स्टेटस की जांच जरूर कर लें। फाइनल सबमिट किए गए ऑनलाइन आवेदन का एक प्रिंट आउट ज़रूर अपने पास रखें, प्रिंट आउट निकाल लें। तो दोस्तों आपको जानकारी ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा, यदि आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगला वीडियो होगा हमारा बीपीएससी परीक्षा का पैटर्न क्या है, आपका मेंस एग्जाम यानी मुख्य परीक्षा सिलेबस क्या है, पूरे डिटेल्स में मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।